सो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Staymagical Hindi पे और मेरा नाम है वैशाली। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और ये आप ही लोगों की रिक्वेस्ट पे मैं रीडिंग लेके आई हूँ, pick a card reading One Year From Now। अब से एक साल बाद आपकी लाइफ में क्या आने वाला है, क्या चेंजेस आएंगे, क्या न्यू चीज़ें जो है आपकी लाइफ में आने वाली है, आज हम सब देखेंगे। और ये TIMELESS READING है, मतलब कि आप इसको कभी भी देख सकते हैं। सो, बस जल्दी से अपनी आंखें बंद करिए और अपनी गाइड से या भगवान से या अल्लाह से, जिस भी चीज़ में आप बिलीव करते हैं उनके बारे में सोचिए, उनसे प्रे करिए कि एक साल बाद आपकी लाइफ में क्या आने वाला है। उसके आँख खोलने के बाद जिस भी कार्ड पे आपकी सबसे पहली नज़र पड़ती है या आपको ऐसा लगता है कि इनमें से कोई कार्ड आपको बुला रहा है, कोई पिक्चर को देख के आपको कुछ अट्रैक्शन हो रहा है, तो आप वो कार्ड, आप वो पाइल चूज़ कर सकते हैं। तो ये है pile number 1, pile number 2 और पाइल नंबर 3। इन सब का टाइमिंग नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आपको पूरी वीडियो देखने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। और आप चाहें तो मुझे मेरे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैं डेली टैरो कार्ड रीडिंग्स जो है वो पोस्ट करती हूँ। सो चलिए फ्रेंड्स, अब हम शुरू करते हैं। Hi pile number 1, so please मेरी फिंगर जो है उसको इग्नोर कीजिएगा आप। तो ये है आप लोगों का कार्ड एंजल थेरेपी। तो चलिए देखते हैं कि क्या आने वाला है आप लोगों की लाइफ में एक साल के बाद। तो टैरो कार्ड्स में, सॉरी ऑरेकल कार्ड्स में अभी यहाँ रख रही हूँ। पहले हम टैरो देखेंगे। हमारे पास है फोर ऑफ वॉन्ड्स। और फ्रेंड्स, अगर आपको रीडिंग देखते टाइम ऐसा लगता है कि अनकंफर्टेबल सा लग रहा है, चीज़ें मैच नहीं कर रही है, तो आप कोई और पाइल चूज़ कर सकते हैं या मुझे मेरे WhatsApp number पे मैसेज करके अपनी पेड पर्सनल रीडिंग भी करा सकते हैं। दूसरा कार्ड हमारे पास है emperor, then we have four of wands, उसके बाद है two of wands, then we have king of cups, wow, three of pentacles, two of cups, wow, we have the ten of cups. Pile number 1, बहुत अच्छे कार्ड्स आए हैं आपके। उसके बाद ऑरेकल में हमारे पास है spiritual connection, then we have listen with your heart, उसके बाद हमारे पास है यहाँ पे you are good enough. I hope आपको सारे कार्ड जो हैं वो दिखें, नहीं दिखेंगे तो मैं बाद में एंड में एक्सप्लेन करूँगी। We have the between the worlds, उसके बाद है द ट्राइब, और ये वाला कार्ड जो है एंजल थेरेपी, ये हम बाद में ही पढ़ेंगे, एंड में पढ़ेंगे। सो मैं यहाँ पे रख देती हूँ। ओके, सो हमारे टैरो कार्ड जो है वो बहुत ज़्यादा क्लियरली बताते हैं। पाइल नंबर वन, देखिए सबसे पहली बात, रोना बिल्कुल बंद कर दीजिए। अगर आप लोग रो रहे हैं किसी चीज़ को लेके, स्पेशली लव लाइफ को लेके परेशान है, बिल्कुल परेशान होना बंद कर दीजिए। अगर आप लोग ये सोच रहे हैं, स्पेशली जो लोग ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट के हैं, कुछ लोग मुझे थर्टी टू, थर्टी थ्री या मतलब ये लगा लीजिए कि ट्वेंटी सेवन से जो ऊपर की उम्र के लोग हैं, सत्ताईस साल के ऊपर की उम्र के लोग हैं, बहुत स्ट्रांग ये दिख रहा है कि आप लोगों की शादी जो है वो नेक्स्ट ईयर हो सकती है। आप जब भी ये वीडियो देख रहे हैं उससे सही एक साल बाद कोई स्ट्रॉन्ग कनेक्शन आपकी लाइफ में आने वाला है। मुझे एक बहुत स्ट्रॉन्ग सोलमेट रिलेशनशिप दिख रहा है, एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है आपका इस पर्सन के साथ, जिनसे आप स्पिरिचुअल लेवल पे कनेक्टेड हो, बहुत सारी लाइफ में इस पर्सन के साथ टाइम स्पेंड कर चुके हो। आप बहुत टाइम से परेशान चल रहे हो कि आपकी लाइफ में कोई आएगा या नहीं आएगा, बट ट्रस्ट मी, अब से एक साल बाद बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली चांसेस है कि ये पर्सन आपको मिलेंगे आपकी लाइफ में। थोड़ा सा जो साल है वो आपके लिए शुरुआती टाइम में चैलेंजिंग रह सकता है, जो मुझे कार्ड्स दिखा रहे हैं। आप में से कुछ लोग दूसरी सिटी में भी मूव करने वाले हैं। अगर करियर को लेके बात करी जाए तो करियर में कोई विश फुलफिलमेंट हो सकती है आपकी, किसी तरीके की आपकी विश पूरी हो सकती है। कुछ लोग मुझे पढ़ाई करने के लिए बाहर जाते हुए नज़र आ रहे हैं या कोई नया कोर्स ज्वाइन करते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक स्पेशल यहाँ पे मुझे चीज़ दिख रही है आप लोगों के लिए अगेन कि किसी ना किसी तरीके की बहुत स्ट्रॉन्ग आपकी कोई विश जो है वो पूरी होने वाली है। कुछ लोगों का मुझे यहाँ पे कुछ केस चलता हुआ दिख रहा है प्रॉपर्टी से रिलेटेड। अगर ऐसा कोई केस चल रहा है तो उसमें आपको जीत आपकी होने वाली है, या फिर किसी ना किसी तरीके की आपको कुछ प्रॉपर्टी मिलने वाली है, या हो सकता है आपके घर में किसी पर्सन की शादी हो सकती है, किसी तरीके की सेलिब्रेशन हो सकती है, वहाँ पे आप इस पर्सन से मिल सकते हो अगर आप सिंगल हो। अगर आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हो तो दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो इस पर्सन के साथ रिलेशनशिप आपका और स्ट्रांग होने वाला है, हो सकता है आप फैमिली में बताने वाले हो या इसको एक नए लेवल पे लेके जाने वाले हो लाइफ के अंदर। जो मुझे कार्ड्स बता रहे हैं अगेन बहुत स्ट्रांगली आ रहा है करियर को लेके। कुछ लोग जगह चेंज करने वाले हैं, कहीं और जाने वाले हैं, किसी और सिटी में जाके जॉब करने वाले हैं या काम करने वाले हैं। अब तक शायद आप लोग हमेशा दूसरों की बातें सुनते हुए आए हैं पाइल नंबर वन, बट मुझे लगता है कि अगले साल ये एक तरीके से आपके लिए आप एडवाइस भी मान लो और एक तरीके से आपके लिए you know एक मैसेज भी है कि आप अपनी इंट्यूशन पे बहुत ट्रस्ट करोगे, जो आपकी इंट्यूशन बोलेगी आप उस चीज़ को फॉलो करोगे। जो मुझे यहाँ पे बहुत स्ट्रांगली कार्ड्स दिखा रहे हैं। हो सकता है कि किसी पर्सन ने आपको बहुत ऐसा फील कराया कि आप अच्छे नहीं हो, आप अच्छे नहीं दिखते, या आप में कोई कमी है, या आपको किसी ना किसी तरीके का रिजेक्शन मिला है, लेकिन यहाँ पे कार्ड है यू आर गुड इनफ.
आपको कुछ ना कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ या कुछ ऐसा लेसन मिलने वाला है जिससे आपको ये रियलाइज़ होगा कि आप बिल्कुल कंप्लीट हो, आपको किसी की भी ज़रूरत नहीं है। मतलब इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी लाइफ में लव नहीं आएगा, बट it means कि आप जैसे भी हो अपने आप को एक्सेप्ट करोगे। लोगों ने आपको जो कुछ भी बोला है या जो कुछ भी आपके साथ गलत किया है, उन सारी बातों से आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और बहुत स्ट्रांगली मुझे कुछ लोगों के लिए दिख रहा है कि कोई पर्सन आपकी लाइफ में आने वाला है जो आपको बहुत स्पेशल फील कराएगा कि आप बहुत स्पेशल हो, जो मुझे कार्ड बता रहा है। साथ ही साथ मुझे पाइल नंबर वन के लिए दिखता है कि अगर आप बहुत ज़्यादा पास्ट की या बहुत ज़्यादा फ्यूचर की टेंशन ले रहे हैं तो यूनिवर्स आपसे कहना चाहती है कि प्रेजेंट में आकर जिए, ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अभी जो चीज़ें आपको सिखाई जा रही हैं, जो लेसन्स आपको मिल रहे हैं, उनकी कुछ इम्पोर्टेंस है जो आप आगे जाके समझोगे। और मुझे यहाँ पे ना क्राउन देखो आप, ये मुझे क्राउन यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है। तो एक बहुत स्ट्रॉन्ग सी चीज़ आ रही है। अगेन आप देख सकते हैं कि बहुत स्ट्रॉन्ग फील आ रहा है कि आप अपनी वैल्यू ना समझोगे, आप अपने आप को समझोगे कि आप बहुत इम्पॉर्टेंट हो, किसी के कहने में बिल्कुल नहीं आओगे। और मुझे ऐसा लगता है कि आप में से कुछ लोग कुछ ऐसा स्टेप लेने वाले हैं, शायद डर की वजह से आप वो स्टेप नहीं ले रहे थे अपने जीवन में, बट एक साल बाद आप अपनी लाइफ में कोई ऐसा स्टेप लेंगे जो आपकी लाइफ के लिए बहुत अच्छा रहेगा। हो सकता है शुरू में आपको कुछ लोगों की तरफ से अच्छा रिस्पॉन्स ना मिले या वो आपको सपोर्ट ना करे, आप जो भी एक डिसीजन जो लोगे या कोई भी एक फ़ैसला जो लोगे उसको लेके, बट मुझे लगता है आपके लिए वो बहुत बहुत अच्छी चीज़ होगी। बहुत स्ट्रॉन्ग आ रहा है, चाहे आप मेल हो चाहे फीमेल हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक you know एक इतनी सॉफ्ट सी एनर्जी, इतनी फ्रेश सी एनर्जी आ रही है। बिल्कुल अगर आपको एनजाइटी होती है, बेचैनी की कोई प्रॉब्लम है, तो ये चीज़ सॉल्व होने वाली है अगले साल, जो कार्ड्स बता रहे हैं यहाँ पे मुझे। क्योंकि आप हमेशा, आपको बेचैनी या प्रॉब्लम इसलिए होती है बिकॉज़ आप अपने दिल की बात नहीं सुनते। तो कुछ ना कुछ आपकी लाइफ में ऐसा होगा कि आप अपनी दिल की बात जो है वो सुनना शुरू करेंगे। और यहाँ पे हमारे पास कार्ड है द ट्राइब. ये वाला कार्ड जो है वो बात करता है कि आपकी एक ट्राइब मतलब एक सोल फैमिली आपको मिलेगी। कुछ लोगों के लिए मुझे यही लगता है कि कोई पर्सन आपकी लाइफ में आने वाला है या नए कनेक्शन बनने वाले हैं, नए दोस्त आने वाले हैं। कोई ना कोई ऐसा पर्सन आएगा जो आपका एक सोल कनेक्शन होगा। फ्रेंड भी बन सकता है वो पर्सन आपका जो आपको सपोर्ट करेगा। आपने जो भी डिसीजन लिया है उस चीज़ में वो पर्सन आपको बहुत सपोर्ट करेगा। हो सकता है आपका कोई फ्रेंड हो, फैमिली मेम्बर हो, कोई भी पर्सन हो सकता है।
स्पेशली ये मुझे चीज़ करियर को लेके दिख रही है यहाँ पे। We also have this card angel therapy जहाँ लिखा है give your cares and worry to us angels and allow us to take your burden. ये कार्ड जो है वो बात करता है कि अपनी जो भी चिंताएं परेशानियां हैं आप एंजल, भगवान, अल्लाह, गॉड को दे दीजिए और वो सारे आपके बर्डन लेने के लिए राज़ी है। तो आंखें बंद करिए और कहिए कि प्लीज़ भगवान, जो भी जिसमें भी आप बिलीव करते हो, जिस भी शक्ति में बिलीव करते हो, कि मेरी सारी टेंशन, मेरी सारी परेशानियां आप ले लीजिए और मुझे इससे मुक्त कर दीजिए। आप ये बात तीन बार बोलिए बहुत स्ट्रांगली और देखिए कि उसके बाद आपकी लाइफ में काफ़ी बदलाव आएगा, चेंजेस आएंगे। क्योंकि यूनिवर्स जो है ना, आपकी जो स्पिरिट गाइड है वो आपको तभी सपोर्ट कर सकती है जब आप उनको परमिशन देते हो। स्पिरिट गाइड जो है वो तब तक आपके लिए कुछ नहीं कर सकते जब तक आप उनसे हेल्प खुद से नहीं मांगते, तब तक वो आपकी लाइफ में ज़बरदस्ती इंटरफेयर नहीं कर सकते, ज़बरदस्ती आपकी लाइफ में आके कुछ अपनी मर्ज़ी से नहीं कर सकते जब तक आप उनसे हेल्प नहीं मांगते हो। तो ये आपके लिए एक मैसेज है जो आपकी स्पिरिट गाइड कहना चाहती है कि आप उनसे हेल्प मांगिए और वो डेफिनेटली हेल्प करेंगी अगर वो चीज़ आपके लिए बनी है या आपके लिए सही है। सो फ्रेंड्स, अगर ये रीडिंग आप लोगों से मैच करती है, रेजोनेट करती है, तो मुझे कमेंट सेक्शन बॉक्स के थ्रू ज़रूर बताइएगा। आप कोई पर्सनल रीडिंग कराना चाहते हैं करियर या लव को लेके, तो मेरा WhatsApp number गिवन है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी डिटेल्स गिवन है, आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। उसके बाद इंटरेस्टेड हो तो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करके बुकिंग करा सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। Thank you so much. Hello pile number two, तो चलिए देखते हैं कि आपकी अब से एक साल बाद लाइफ में क्या आने वाला है फ्रेंड्स। और अगर रीडिंग देखते टाइम आपको अजीब सा महसूस हो, मतलब कंफर्टेबल ना लगे, तो आप कोई और पाइल जो है वो चूज़ कर सकते हैं या मुझे मेरे WhatsApp number पे मैसेज करके पर्सनल पेड रीडिंग भी करा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं आपके कार्ड्स और प्लीज़ इग्नोर माय फिंगर, ये हम सबसे एंड में पढ़ेंगे और बहुत सारे कार्ड्स आए हैं आप लोगों के फ्रेंड्स। ओके सो देखते हैं, चलिए। We have the knight of wands, उसके बाद है emperor, wow, ten of wands, three of wands, यहाँ पे है eight of swords, three of pentacles, seven of pentacles, उसके बाद हमारे पास है यहाँ पे page of pentacles, lovers, wow, ten of pentacles. I hope friends आप लोगों के, आप लोगों को कार्ड्स जो है वो दिख रहे होंगे। और ओरेकल कार्ड्स में से हमारे पास है ऑफेंट, Then we have blessed, ये मैं सबसे एंड में आपको पढ़ के बताऊंगी। उसके बाद है रिलेशनशिप पैटर्न, बी ऑथेंटिक, ये मैं सब यहाँ पे रख देती हूँ। आपके बहुत सारे कार्ड्स आए हैं। A fiery approach, a fiery climax approaches, and we have a faith in your dreams. Okay, so ये भी मैं यहाँ रख रही हूँ, ये हम सबसे एंड में रीड करेंगे फ्रेंड्स। तो टैरो कार्ड जो है आपकी बहुत स्ट्रांगली बताते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि आप किसी अगर टॉक्सिक रिलेशनशिप में हैं या किसी एक पैटर्न में हैं, मतलब मुझे यहाँ पे टैरो कार्ड्स में कुछ ऐसा दिख रहा है कि आप बहुत टाइम से एक ऐसी एनर्जी आ रही है किसी पैटर्न में है कि हमेशा आपके लाइफ में ऐसे लोग आते हैं जो आपको वो नहीं देते जो आप चाहते हो, और कहीं ना कहीं you know बोलते कुछ हैं करते कुछ हैं, या फिर रिलेशनशिप आपके चलते नहीं, लड़ाई झगड़े हो जाते हैं किसी न किसी टाइम पे और चीज़ें नहीं बनती हैं। तो उस तरीके की एनर्जी मुझे आ रही है कि वो ख़त्म होने वाली है अगले साल, मतलब अब से एक साल बाद। आप ये रीडिंग कभी भी देख रहे हो तो वो चीज़ ख़त्म होने वाली है। कुछ लोगों के लिए मुझे मतलब बहुत सारी चीज़ें दिख रही है, मैं सब बताऊंगी आपको, थोड़ा पेशेंस रखो। कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पे बहुत स्ट्रांगली दिख रहा है फ्रेंड्स कि अगर आप लोग बेबी के लिए बहुत टाइम से इंतज़ार कर रहे हैं तो कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पे एक बेबी आता हुआ दिख रहा है। कुछ लोगों के लिए मुझे ये भी दिख रहा है कि हो सकता है आपको कुछ इशू आ रहा हो प्रेगनेंसी को लेके, बच्चे नहीं हो रहे हो, इस वजह से आप अपने आप को बहुत ब्लेम कर रहे हो कि शायद आपकी गलती है या आपकी आप में कुछ कमी है, तो वो चीज़ जो है आप उससे मुक्त होने वाले हो उस तरीके की सोच से अगले साल तक, अब से एक साल बाद। क्योंकि आप कहीं ना कहीं मुझे यहाँ पे पाइल नंबर टू के लिए बहुत ज़्यादा ये दिख रहा है कि आप अपने ऊपर बहुत फोकस करने वाले हो, बहुत ज़्यादा फोकस करने वाले हो। ये कार्ड वैसे लवर्स का कार्ड है, बट मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा एक ऐसी वाइब दे रहा है कि आप अपने ऊपर फोकस कर रहे हो, बहुत फोकस कर रहे हो अपने ऊपर, जो बहुत अच्छी चीज़ है। कुछ लोगों के लिए मुझे दिख रहा है फैमिली में बहुत टाइम स्पेंड होने वाला है। कुछ लोगों के लिए मुझे दिख रहा है कोई फैमिली कुछ पैसे को लेके कुछ बहुत अच्छी न्यूज़ आपको मिलने वाली है, किसी तरीके का बिजनेस में प्रॉफिट होने वाला है। कुछ लोग अपना न्यू बिजनेस स्टार्ट करने वाले हैं, न्यू काम शुरू करने वाले हैं, जो कार्ड्स मुझे बता रहे हैं। आप में से कुछ लोग बहुत क्रिएटिव हैं, जो क्रिएटिविटी फील्ड में जाएंगे मुझे ऐसा लगता है, या उससे रिलेटेड कोई काम शुरू करेंगे। उसके अलावा मुझे ऐसा भी लगता है कि आपकी लाइफ में कोई ऐसा पर्सन आ सकता है जो बहुत कॉन्फिडेंट होगा अपने आप को लेके, और आपको वो अपने आपके बारे में बहुत कुछ सिखा के जाएगा वो पर्सन, या जाएगी वो पर्सन जो मुझे कार्ड्स बता रहे हैं बहुत स्ट्रांगली। वो पर्सन बहुत कॉन्फिडेंट होंगे और आप उनको देख के बहुत इंस्पायर होंगे कि वाओ ये पर्सन कितने कॉन्फिडेंट है, अपने आप में कितना बिलीव करते हैं और इसी वजह से इन्होंने लाइफ में कितना कुछ अचीव कर लिया है। कुछ लोगों के लिए मुझे दिख रहा है कि कोई ओल्ड पर्सन, कोई बड़ी उम्र का पर्सन आपकी कोई मदद कर सकता है वर्क एंड करियर में अगले साल, जो मुझे कार्ड्स में बहुत स्ट्रांगली दिख रहा है।
उसके अलावा मुझे ऐसा भी दिखता है कि आप आ, किसी चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करने वाले हैं, किसी काम में बहुत हार्ड वर्क करने वाले हैं अगले साल, और उस चीज़ का आपको बहुत अच्छा फल मिलेगा। हो सकता है कि अभी आपको बहुत दिक्कतें आ रही हों बिज़नेस में, बट अगले साल आपको कुछ ना कुछ बहुत अच्छी खबर मिलेगी। पेशेंस की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि अगले साल ही वो चीज़ मिले। कार्ड जो है वो बताते हैं कि धीरे धीरे उस चीज़ का आपको फल जो है वो मिलेगा, जो कार्ड्स में आ रहा है। यहाँ पे मुझे फ्रेंड्स फेरी बहुत ज़्यादा दिख रही है, तो हो सकता है कि आप लोगों को बटरफ्लाइज बहुत ज़्यादा दिखती हो। फायर एनर्जी बहुत स्ट्रॉन्ग है आप लोगों का साइन जो है ज़रूरी नहीं है हो, लेकिन हो सकता है आप सिंह राशि के हो, मेष राशि के हो, that is Leo, Aries, Sagittarius, धनु राशि के हो सकते हो। वाटर साइन भी है यहाँ पे, अर्थ साइन भी है, यहाँ पे सारे ही साइन है, तो मैं ज़्यादा ज़ोडिएक साइन का नाम नहीं लूँगी। उसके अलावा फ्रेंड्स मुझे एक you know एक ऐसी एनर्जी आ रही है जैसे कि पाइल नंबर वन में अलग एनर्जी थी, यहाँ एक ऐसी एनर्जी आ रही है, एक फायरी एनर्जी कि अपने अंदर विश्वास रखना, मोटिवेटेड फील करना और जीवन में आगे बढ़ना। बेशक बहुत कन्फ्यूजन है, पर फिर भी सोचना कि नहीं, हमें आगे बढ़ना ही है, कुछ करना ही है हमें अपनी लाइफ में। और देखिए कार्ड्स भी कितने मैच करते हैं, यही वाली फीलिंग मुझे आ रही है कि have faith in your dreams. आपको अपने सपनों में विश्वास होगा कि नहीं, ये मैं कर सकता हूँ, ये मैं कर सकती हूँ। इस तरीके की आपके अंदर एक एनर्जी आने वाली है। कुछ लोगों का मुझे कुछ एक you know एक पैशनेट रिलेशनशिप भी दिख रहा है, बहुत फायरी रिलेशनशिप होगा, बहुत पैशनेट होगा। जैसे यूजुअली इमोशनल होता है ना, ये थोड़ा सा फिजिकल बेस्ड ज़्यादा रिलेशनशिप होगा, बट बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इंटेंस कनेक्शन होगा, बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन होगी उस कनेक्शन के अंदर, जो कार्ड्स मुझे बता रहे हैं। <clears throat> सॉरी फ्रेंड्स, तो चलिए ये सारे कार्ड्स मैं पढ़ देती हूँ। ओके, यहाँ पे भी देखिए सेम चीज़ लिखी है, a fiery climax approaches. Definitely बहुत स्ट्रॉन्ग फायरी कार्ड्स हैं यहाँ पे कि कोई फायरी एकदम से कोई चीज़ होगी आपकी लाइफ में, जैसे होता नहीं पिफनी काइंड ऑफ थिंग कि एकदम से एक रियलाइजेशन हुआ कि यस ये करना है मुझे, इस चीज़ के लिए मैं पैशनेट हूँ, इसी चीज़ के लिए मैं बना हूँ, मुझे यही करना है, मुझे यही चीज़ करनी है। इस तरीके की मुझे कोई चीज़ दिख रही है। हो सकता है कि आप बहुत टाइम से कोई डिसीजन लेना चाहते हो पर ले नहीं पा रहे हो, बट आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी जो है वो आने वाली है फ्यूचर में। हो सकता है किसी एग्ज़ाम का रिज़ल्ट जो है वो आपके फेवर में आए, इस चीज़ की भी बहुत पॉसिबिलिटी है यहाँ पे। यहाँ पे कार्ड्स हैं be authentic, be real and true to who you are and how you feel. ये कार्ड जो है वो अगेन बात करता है कि आप जैसे भी हो वैसे ही रहिए और जैसा फील करते हैं वो ही दिखाइए चीज़, अपने आप को कुछ अलग सा बन के ना दिखाएं। बिकॉज मुझे यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग वाइब आ रही है कि really sorry for that noise, कुछ लोग यूट्यूब चैनल खोल रहे हैं, कुछ लोग फोटोग्राफी में हैं, कुछ लोग बहुत क्रिएटिव है, या कोई अपना बिजनेस शुरू कर रहे हैं या जॉब भी कर रहे हैं। तो you know एक होता है ना कि अब मुझे पता है क्या करना है, कैसे करना है और कैसे कैसे आगे बढ़ना है, और अब मुझे अपॉर्चुनिटी मिल गई है तो मुझे अपनी लाइफ में बढ़ना ही बढ़ना है। ये चीज़ मुझे दिख रही है। कुछ लोग मुझे यहाँ पे कॉलेज ज्वाइन करते हुए दिख रहे हैं, कुछ लोगों का मुझे you know एक न्यू रिलेशनशिप दिख रहा है, बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं दिख रहा बट येस यहाँ पे लवर्स का कार्ड है, तो एक अच्छा सा नया रिलेशनशिप, क्यूट स्वीट सा जहाँ आप घूम रहे हो, लाइफ एंजॉय कर रहे हो, इस तरीके की मुझे चीज़ दिख रही है कि आप अब से एक साल बाद अपनी लाइफ एंजॉय करोगे कि you know हो सकता है आप बहुत टाइम से बैठे हो कि कुछ होगा तब लाइफ एंजॉय करेंगे, अब कुछ होगा तब लाइफ एंजॉय करेंगे, बट आप उस टाइम एक ऐसे मोमेंट पे आओगे कि बेशक चीज़ें पास्ट में कैसी है या फ्यूचर का क्या है, जो कुछ भी आप सोच रहे हैं, you will be at that place कि नहीं, मुझे अपनी लाइफ अब इंजॉय करनी है। Then we have this card relationship patterns. ये कार्ड जो है वो बात करता है it takes strength to recognise to recognise the need for change. Okay, मैंने आपसे स्टार्टिंग में ये चीज़ बोली थी कि आप किसी चीज़ को तोड़ के बाहर आओगे, किसी रिलेशनशिप जो टॉक्सिक है या आप किसी पैटर्न में हो कि आपकी लाइफ में एक तरीके के लोग आ रहे हैं जो चीट कर रहे हैं, धोखा दे रहे हैं, कुछ सीरियस कमिटमेंट नहीं है, आप उस चीज़ से बाहर आओगे और अपनी लाइफ को एंजॉय करोगे। We also have this card, go outside, get some fresh air and connect with nature to relieve stress, gain new creative ideas. So definitely अब से एक साल बाद आप बहुत घूमने फिरने वाले हैं, लाइफ को एंजॉय करने वाले हैं, क्योंकि देखिए ये सारी चीज़ें भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, बिकॉज जब हम अपनी आपको अपनी लाइफ को एंजॉय करते हैं तभी हमारे दिमाग में क्रिएटिव आइडियाज़ आते हैं। और बहुत बार ऐसा होता है कि हाथ से इतनी सारी अपॉर्चुनिटी इसलिए चली जाती हैं क्योंकि हम एक्शन नहीं लेते, हमारे हाथ से इतनी सारी चीज़ें निकल जाती हैं, अच्छी जो भी चीज़ें आने वाली होती है, बिकॉज हम उनकी तरफ बढ़ते नहीं हैं या हमें कुछ मिल रहा होता है तो हम आगे नहीं जाते हैं। तो आप आगे बढ़ के इन सारी चीज़ों को लेने वाले हो। यहाँ पे कार्ड आया है ऑफन, ये बात करता है कि शायद अभी आप बहुत अकेला महसूस कर रहे हो कि you know कुछ नहीं बदल सकता, कुछ हो ही नहीं सकता, मैं कुछ भी कर लूँ, कहीं भी चली जाऊँ या कुछ भी हो जाए, मेरी लाइफ में कभी कुछ अच्छा हो ही नहीं सकता, इस तरीके की फीलिंग है। बट यहाँ पे नंबर फाइव है जो मुझे बात करता है कि कुछ चेंज आने वाला है यहाँ पे। और देखिए मैं बहुत देर से सोच रही हूँ कि यहाँ पे मुझे कुछ अलग सी एनर्जी दिख रही है और देखो अब मुझे दिख रहा है वो क्या है। यहाँ पे मुझे पर्पल कलर बहुत ज़्यादा दिख रहा है। आप में से काफ़ी लोगों की क्रिएटिविटी जो है ना, मतलब कि आपकी जो थिंकिंग है, आप बहुत टैलेंटेड बहुत स्मार्ट लोग हैं, लेकिन दिमाग से कोई आइडिया नहीं आता, ऐसा लगता है कि सब कुछ बंद हो रखा है दिमाग में, तो वो चीज़ ओपन अप होने वाली है क्योंकि वो थर्ड चक्रा होता है आपका, third eye chakra, that is going to open, वो चीज़ आपकी खुलने वाली है, वो आपका चक्रा जो है वो खुलने वाला है। We have this card blessed. ये कार्ड जो है वो बात करता है ब्लेसिंग की। अगेन ये कार्ड जो है वो बात करता है कि आप बहुत ही खुश नसीब पर्सन हैं, बहुत ब्लेसिंग्स जो है आपके जीवन में ऑलरेडी है, पहले से ही है, जिसको आप शायद नज़रअंदाज कर देते हो या जिन पे हम उतना ध्यान नहीं देते क्योंकि वो चीज़ हमारे पास शुरू से है। खाने के लिए खाना है, कपड़े हैं, छत है सर पे, ऐसी बहुत चीज़ें हैं जो हमें बहुत छोटी लगती है लेकिन बाकी लोगों के लिए बहुत बड़ी चीज़ें होती हैं। तो ये कार्ड जो है वो यही बात करता है कि आपको अपने आप को ब्लेस्ड महसूस करना चाहिए। कोई स्टेबल चीज़ आपके जीवन में अगले साल आएगी, कुछ ना कुछ ऐसा होगा कि होता है ना कि बहुत टाइम से नहीं पता कि क्या करना है, लेकिन अब पता है कैसे करना है और क्या करना है, और समय भी इतना अच्छा चल रहा है कि भगवान अल्लाह जो है हमें वो चीज़ दे भी रहे हैं। तो एकदम से वो कहते हैं ना कि किस्मत खुल गई है, इस तरीके की चीज़ मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है फ्रेंड्स। और अगर आप लोगों को मेरी रीडिंग पसंद आई हो, अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन बॉक्स के थ्रू ज़रूर बताइएगा। और अगर आप कोई पर्सनल रीडिंग कराना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करके या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी डिटेल गिवन है, वो आप पढ़ के इंटरेस्टेड हो तो रीडिंग करा सकते हो। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियोस को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much. Hello pile number three, तो चलिए देखते हैं कि अब से एक साल बाद आप लोगों की लाइफ में क्या आने वाला है। सो फ्रेंड्स, अगर रीडिंग देखते टाइम आपको अच्छा महसूस नहीं होता या यूँ कहें कि कंफर्टेबल महसूस नहीं होता है, तो मतलब ये रीडिंग आपके लिए नहीं है। आप कोई और पाइल चूज़ कर सकते हैं और प्लीज़ मेरी फिंगर को इग्नोर करिएगा, या फिर आप व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके अपनी पेड पर्सनल रीडिंग भी करा सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये ऑरेकल कार्ड्स मैं यहाँ रख रही हूँ। पहले हम टैरो कार्ड्स देखते हैं आप लोगों की। सबसे पहला कार्ड है eight of swords, sorry seven of cups, we have four of swords, अभी लाइट अपना ठीक हो जाएगी। The hermit, we have page of swords, उसके बाद आया है queen of swords, emperor, wow, empress, we have the king of pentacles, और हमारे पास आया है ten of pentacles. Okay, ten of pentacles इस बार सारी रीडिंग में आया है, तीनों की तीनों रीडिंग में I guess ये कार्ड था जितना मुझे याद है। आपके ऑरेकल कार्ड हमारे पास है true love, wow, pile number three, someone is coming in your life, be in the present, dream of the future. ये कार्ड जो है हम सबसे एंड में रीड करेंगे। Shift your perception, okay, time for healing, और फिर है your dreams need a practical plan और गिफ्ट फ्रॉम गॉड। ये तीनों कार्ड जो है हम सबसे एंड में देखेंगे। तो फ्रेंड्स, आपके कार्ड जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली बताते हैं आपको अभी अपनी लाइफ में किसी चीज़ को लेके ना एक क्लैरिटी नहीं है, कंफ्यूजन है, या फिर बहुत ज़्यादा ऑफ़र है कि समझ नहीं आ रहा कि करना क्या है।
कार्ड्स मुझे ये भी बताते हैं आप लोगों के लिए कि अब से 1 साल बाद आपका कुछ ऐसा टाइम आएगा। सबसे पहले तो देखो फोर ऑफ वॉन्ड्स है। For me this card is for healing, मैं इसको हीलिंग की तरह से देखती हूँ। और जैसे कि हमारा यहाँ पे ऑरेकल कार्ड में भी हीलिंग का कार्ड आया था, तो अगेन आप लोगों के लिए काफ़ी एक हीलिंग का टाइम आने वाला है अब से 1 साल बाद। और बहुत स्ट्रांगली मुझे फ्रेंड्स ऐसा दिख रहा है कि कोई ऐसा टाइम आएगा, बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जी है जो मैं आपको बताती हूँ। हर्मिट का कार्ड है जो कि मुझे कहता है कि आप, होता है ना कि अंदर जाकर सोच रहे हैं क्या करना है, कैसे करना है, ये सब क्यों हुआ मेरी लाइफ में, क्या मुझमें कुछ प्रॉब्लम थी, या जैसे मैं अपनी चीज़ों के बारे में सोच रहा हूँ या सोच रही हूँ मैं उसे गलत तरीके से देख रहा हूँ, क्या ऐसा कुछ था। मुझे किसी तरीके की आप लोगों की स्पिरिचुअल अवेकनिंग लगती है आपसे 1 साल बाद। बहुत ज़्यादा मुझे कार्ड जो है ये चीज़ दिखा रहे हैं यहाँ पे। उसके अलावा मुझे ऐसा भी लगता है कि आप में से कुछ लोग जो है, अगर आप लोग का कोर्ट केस चल रहा है डाइवोर्स को लेके, तो शायद आपका वो केस जो है, मतलब डाइवोर्स मुझे दिखता है यहाँ पे, जो इन लोगों का केस चल रहा है ऑलरेडी, पहले से ही केस जिनका चल रहा है। उसके अलावा अगर आप देख सकें तो हमारे पास यहाँ पे एम्परर और एम्प्रेस दोनों आए हैं, जो कि एक डिवाइन कनेक्शन की बात करता है। मेरे लिए ये दोनों कार्ड ट्विन फ्लेम के बारे में बात करते हैं। सो डेफिनेटली एक ट्विन फ्लेम कनेक्शन मुझे दिख रहा है कुछ लोगों के लिए यहाँ पे, सबके लिए नहीं, कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पे दिखता है, क्योंकि यहाँ पे ट्रू लव का कार्ड भी आया है। सो ये हो सकता है कि आप में से कुछ लोग जो ऑलरेडी रिलेशनशिप में आप लोगों की शादी होने वाली है, कुछ स्टेबल आने वाला है, क्योंकि किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है जो कि बात करता है स्टेबिलिटी की। अगर हम रिलेशनशिप के हिसाब से देखें, अभी मैं आपको करियर और वर्क का भी बताऊंगी, तो कोई ट्रू लव आपकी लाइफ में आ सकता है, अगर अभी नहीं है तो ऑलरेडी है, तो वही पर्सन से चीज़ें जो हैं वो आगे बढ़ सकती हैं। कुछ लोग मुझे वापस से एक रिकॉन्सिलिएशन वाली चीज़ दिख रही है कि दो लोग वापस आ रहे हैं, दोबारा से रिलेशनशिप में आ रहे हैं। हो सकता है कि उस पर्सन ने आपको कुछ स्टेबल नहीं दिया हो, <clears throat> सॉरी, बट कुछ स्टेबिलिटी वो आपको अब से 1 साल बाद देने वाले हैं। और ये एक TIMELESS READING है, आप इसको कभी भी देख सकते हैं। उसके अलावा मुझे कार्ड्स ये भी दिखाते हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग यहाँ पे एयर साइन आया है। ज़रूरी नहीं है कि आपका एयर साइन हो, बट हो भी सकता है कि आप जेमिनाई हो सकते हो, मतलब कि आपकी राशि मिथुन हो सकती है, एक्वेरियस कुंभ हो गया आपका, या फिर लिब्रा तुला राशि हो सकती है, जो कार्ड्स यहाँ पे मुझे बता रहे हैं। किसी तरीके की आपकी सोच में कुछ बदलाव आएगा जिसकी वजह से हो सकता है आप लोग में के करियर में भी बदलाव आए, या तो आपका करियर बिल्कुल ही चेंज हो जाए, आप किसी और फील्ड में चले जाएं जो मुझे कार्ड्स दिखाई दे रहा है, और हो सकता है उस फील्ड में आपको ज़्यादा पैसे मिलें। कुछ लोगों का मुझे लगता है कि कुछ नया बिजनेस शुरू करने वाले हैं या बहुत टाइम से जॉब कर रहे हैं, जॉब को छोड़ के आप खुद का काम खोलने वाले हैं, ये चीज़ भी मुझे दिखाई दे रही है जिसमें काफ़ी अच्छे फाइनेंसेस आपके हो सकते हैं। जो ऑलरेडी अपनी जॉब में है, करियर में है, मुझे उन लोगों का प्रमोशन भी दिखाई दे रहा है बहुत सारे लोगों का, या तो प्रमोशन हो रहा है या कहीं ऐसी जगह जॉब ज्वाइन कर रहे हैं जहाँ पे अच्छी स्टेबिलिटी मिल रही है। क्योंकि मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा पैसे दिखाई दे रहे हैं और एक पब्लिक रिकॉग्निशन दिखाई दे रही है कि पब्लिक की नज़रों में आ रहे हैं या आपको लोग जो है एडमायर कर रहे हैं कि वाओ इस पर्सन ने अपने जीवन में ये कर लिया या वाओ इस पर्सन ने अपनी लाइफ में कुछ ऐसा कर लिया। तो गवर्नमेंट जॉब भी हो सकती है, कोई भी चीज़ हो सकती है जो मुझे कार्ड दिखा रहे हैं कि जिस पे आप बहुत टाइम से मेहनत कर रहे हो उस चीज़ का आपको फल जो है वो मिलने वाला है। <clears throat> उसके अलावा कार्ड जो है मुझे बताते हैं be present, be in the present and dream of the future, when we dream everything is possible. Wow, ये कार्ड जो है वो बात करता है कि सपने देखना कोई बुरी बात नहीं है, सपने जब हम देखते हैं तो चीज़ें पॉसिबल होती है, तो डेफिनेटली सपने देखिए। बट मुझे कार्ड्स ये भी कहते हैं कि थोड़ा प्रैक्टिकली सपने देखिए जो आपके लिए बहुत ज़रूरी रहेगा, जो कार्ड्स मुझे बता रहे हैं यहाँ पे। और शिफ्ट योर परसेप्शन का कार्ड जो है वो बात करता है कि अपनी परसेप्शन मतलब आपकी सोच में किसी तरीके का बदलाव आएगा, किसी चीज़ को आप किसी नज़रिए से देखते हैं उस नज़रिए में बदलाव आएगा आपका, जो कार्ड्स बता रहे हैं मुझे। कुछ लोगों का मुझे ऐसा लगता है कि आपकी लाइफ में कोई पर्सन आएगा जो ऑलरेडी हो सकता है उसने आपको बहुत बार अप्रोच किया हो, बट आप कभी उस पर्सन को पसंद नहीं करते क्योंकि आपको लगता है कि नहीं ये पर्सन मेरे टाइप का नहीं है। या हो सकता है कि अरेंज मैरिज के थ्रू कोई ऐसा कनेक्शन आ सकता है जो आपको लगे कि नहीं ये पर्सन मेरे टाइप का हो ही नहीं सकता, लेकिन वो पर्सन जो है वो आपके ट्रू लव निकलेंगे, जो मुझे कार्ड बता रहे हैं यहाँ पे। उसके अलावा हम हीलिंग का कार्ड जो है वो पढ़ चुके हैं। We have this card, your dreams need a practical plan. मैं अभी बोल रही थी, सो वही सेम चीज़ है कि आप जो सपने देखें डेफिनेटली देखें, लेकिन एक प्रैक्टिकल तरीके से, मतलब कि वो सब चीज़ें पूरी भी हो, आप उस चीज़ पे वर्क भी करें। ये नहीं कि सिर्फ आप सोचते जा रहे हैं कि हम ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, लेकिन कोई एक्शन नहीं ले रहे, उस चीज़ को लेके आप कोई काम नहीं कर रहे हैं, उस दिशा में आप जा नहीं रहे हो। तो मुझे जो लगता है पाइल नंबर थ्री के लिए आप लोगों की लाइफ कोई ऐसी है कि आपके जीवन में चीज़ें आएंगी बट धीरे धीरे आएंगी, मतलब कि पैसे स्पेशली या कुछ स्टेबल शादी हो या जॉब हो, वो आएगी बट धीरे धीरे आएगी, लेकिन इतनी सॉलिड होगी कि ये नहीं होगा कि आज है तो कल ना हो, ऐसी चीज़ें बिल्कुल नहीं होंगी। We have this card, gift from God. We angels bring you gifts from your creator, open your arms to receive. So again एक चीज़ मुझे दिखती है कि आप में से काफ़ी लोगों की कोई विश जो है वो पूरी होने वाली है। स्पेशली मुझे एक करियर और आपके वर्क लाइफ को लेके ज़्यादा दिखता है कि किसी तरीके की वर्क या करियर में आपकी कोई विश जो है वो पूरी होने वाली है। हो सकता है आप बहुत टाइम से किसी पर्टिकुलर चीज़ को लेके मेहनत कर रहे हो, या तो उसका रिज़ल्ट आने वाला है, या मुझे दिख रहा है कि आप किसी दूसरे डायरेक्शन में जा रहे हो और आगे जाके आपको रियलाइज़ होगा कि अरे मैं तो गलत जगह थी या गलत जगह था, ये मेरे लिए बिल्कुल परफेक्ट जगह है जहाँ पर मैं अभी हूँ।
तो फ्रेंड्स, अगर आपसे ये लोग से रीडिंग ये मैच कर दी है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन बॉक्स के थ्रू ज़रूर बताइएगा। आप कोई पर्सनल रीडिंग कराना चाहते हैं लव से रिलेटेड या करियर से रिलेटेड, तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप पे मैसेज करके करा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे गिवन है डिटेल्स, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो उसके बाद आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं फ्रेंड्स। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। Thank you so much, have a nice day.